Subscribe now and press the bell icon.
दोस्तों नमस्कार। आज के इस माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि फिल्टर के साथ सब टोटल फार्मूला कैसे अप्लाई किया जाता है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में। वो थोड़ा सा मैं आपको इसका एक दिखा देता हूँ झलक थोड़ी सी। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे मेरे पास देखिए दो सीट हैं, सीट वन और सीट टू। दोनों सीटों पर सेम जो है एक टेबल बनी हुई है। और टेबल में इसमें क्या है कि देखिए दोस्तों, यहाँ पे टेबल है, यहाँ पे मैंने सीरियल नंबर रखे हैं, उसके एम्प्लॉय नेम रखे हैं और यहाँ पे लीव इन थ्री मंथ, तीन महीने में कि एम्प्लॉय ने कितनी छुट्टियां ली, रेस्ट देन संडे संडे को छोड़ करके तो कितनी छुट्टियां ली। ओके, तो यहाँ से आपने क्या करना है, जो सेकंड लिस्ट है बिल्कुल सेम है दोनों। अब डिफरेंस मैं बता देता हूँ दोनों में क्या है। यहाँ पे देखिए, जैसे ही मैं यहाँ से फिल्टर लगाता हूँ इसके ऊपर, मान लीजिए मुझे जो राकेश है इसकी छुट्टियाँ देखनी कितनी है, तो सेलेक्ट ऑल को हटा के मैं सिर्फ राकेश को, को सेलेक्ट करूँगा और जैसे मैं ओके कर देता हूँ दोस्तों, तो यहाँ से देखिए राकेश की छुट्टियाँ तो दिखा दी कि राकेश ने चार बार तीन महीनों में छुट्टियाँ ली है और कितने कितने दिन की छुट्टी ली है, एक दिन, एक दिन, एक दिन और तीन दिन की। ये नहीं दिखा कि तीन, चार, पाँच, छः, छः दिन की, टोटल नहीं दिखाया। टोटल यहाँ दिखा रहा है ट्वेंटी नाइन। क्यों दिखा रहा है? क्योंकि मैंने यहाँ पे ट्वेंटी नाइन जो सेलेक्ट ऑल करके मैं यहाँ बताता हूँ, पहले ये दिखा देता हूँ आपको, ये ट्वेंटी नाइन ही दिखा रहा है यहाँ पे। और मैं चाहता हूँ कि ये जो टोटल है इसकी छुट्टियाँ यहाँ पे दिखाएगी, राकेश की जो छुट्टियाँ हैं वो कितनी हुई तीन महीने में, तो यहाँ पे दिखानी चाहिए, वो नहीं दिखा रहा है। और यहाँ पे जो सीरियल नंबर है वो भी देखिए रैंडमली आ रहे हैं एक सात ग्यारह और पंद्रह। मैं चाहता हूँ यहाँ भी serial number one two three four आए। तो दूसरी लिस्ट में आपको दिखा देता हूँ कि ये कैसे, ये देखिए, देखिए बिल्कुल इसमें मैंने फार्मूला अप्लाई नहीं किया है, तो वो जो लिस्ट है उसको मैं दिखा देता हूँ आपको कि कैसे आप उसके ऊपर फार्मूला जो अप्लाई होगा वो देखिए यहाँ पे लिस्ट है, इसमें मैंने सारा काम कंप्लीट कर रखा है। तो यहाँ पे देखिए टोटल छुट्टियाँ, टोटल छुट्टियाँ उन, उन, उनतीस छुट्टियाँ हैं यहाँ पे टोटल सारे जो एम्प्लॉई है। और यहाँ पे मैं राकेश की छुट्टियाँ देखना चाहता हूँ, तो देखिए मैं यहाँ पे जाऊँगा और जैसे मैं इसको सेलेक्ट ऑल हटा के यहाँ पे मैं राकेश को देखना चाहता हूँ, राकेश की छुट्टियाँ कितनी, इसको ओके कर देता हूँ मैं। तो यहाँ पे दिखा दी इसने राकेश की चार बार इन्होंने छुट्टी ली और टोटल छुट्टियाँ तीन महीने में छः हो गई। और यहाँ पे देखिए सीरियल नंबर भी वन टू थ्री फोर दिखा रहा है दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पे वन टू थ्री फोर दिखा रहा है। लेकिन जो पहली हमारी लिस्ट थी वहाँ पे देखिए जैसे मैं राकेश की छुट्टियाँ देखता हूँ तो यहाँ पे तो रैंडमली दिखा रहा है। ये देखिए डिफरेंस देखिए दोनों में। तो ये फार्मूला क्या है और इसको कैसे हम इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, वो इस फार्मूले के बारे में मैं आज आपको बताऊंगा कंप्लीटली। तो वीडियो को प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है आप पूरा देखें, अगर आप पूरा देखेंगे तो इसको सीख जाएंगे दोस्तों। काफ़ी अच्छा फार्मूला, अगर आप एक्सेल से रिलेटेड काम करते हैं तो काफ़ी अच्छा फार्मूला जो आपको बहुत काम आएगा। और उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक्सेल कंप्यूटर से रिलेटेड जितने भी, या तो आप ये कहें कि बेसिक के जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट इत्यादि के जो वीडियोज़ है वो सारे के सारे आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको देखिए मैं बताता हूँ, अगर आप भी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल बिल्कुल एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हैं तो हमारे वीडियो हमारे चैनल पे जाएं, प्ले लिस्ट पे जाएं और प्ले लिस्ट पे जाने के बाद या तो आप हमारे यहाँ पे जो हमारे इसके कंप्यूटर जो स्क्रीन है यहाँ पे देखिए इस साइड लेफ्ट में आप देख रहे हैं, तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के जितने वीडियो यहाँ पे आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके पास ये खुल जाएगा। यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को आप सीख सकते हैं, बिल्कुल काफ़ी सारे वीडियो है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के, तो एडवांस लेवल तक के हैं, बिल्कुल आप इसको अच्छी तरह सीख जाएंगे दोस्तों। तो प्लीज़ है रिक्वेस्ट है आपसे, आप एक बार यहाँ पे विजिट जरूर करें। आइए अब मैं उस फार्मूले के ऊपर ले चलता हूँ आपको जो आपने यहाँ पर करना है। तो ये फार्मूला हमारा कंप्लीट है। दूसरा जो फार्मूला इसके ऊपर चलते हैं, यहाँ पे क्या करेंगे सबसे पहले, सबसे पहले दोस्तों हमने यहाँ पे टोटल जो है, टोटल यहाँ पे 29 है। देखिए मैंने बिल्कुल सीधा डायरेक्टली सम फार्मूले के थ्रू निकाल रखा, तो हम, हमने क्या करना है यहाँ पे इसको मैं कट कर देता हूँ। फार्मूला कौन सा लगाए, यहाँ लगाएंगे सब total formula. सब टोटल फार्मूला लगाने का ब्रैकेट में स्टार्ट करूंगा और यहाँ से देखिए इसके ऑप्शन आ जाते हैं काफ़ी सारे, काफ़ी ऑप्शन है यहाँ पे। अब ये पूछ रहा है सब टोटल फार्मूला में आपने निकालना क्या है, तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे सब टोटल फार्मूला मुझे तो इनका देखिए टोटल जोड़ ही निकालना, तो जोड़ के लिए क्या फार्मूला, सम, और सम है 9 नंबर पे, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ 9 नंबर। ये इसको डबल क्लिक करके डायरेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर मैं 9 नंबर यहाँ पे लिख के कॉमा लगा देता हूँ। अब रेफरेंस 1, आपको उन्हें रेफरेंस देना है, तो रेफरेंस हम सिर्फ एक ही लेंगे 1। तो यहाँ से क्या करेंगे, इस लाइन को हम ये जो टोटल लीव है इनको सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से हम ब्रैकेट लगा के इसको एंटर कर देते हैं। देखिए आया अब भी 29 है और पहले भी 29 था, तो ये डिफरेंस है। अभी देखिए एक बार हम इसको देख लेते हैं करके, सेलेक्ट ऑल को हटा देते हैं और यहाँ से मैं राकेश की लीव देखना चाहता हूँ। तो देखिए यहाँ पे देखिए पहले 29 आ रहा था, तो अब की बार राकेश की लीव दिखा दिया। अगर मैं साथ के साथ दूसरी की यहाँ से मान लीजिए मैं सलोनी इसकी लीव देखना चाहूँ तो यहाँ पे टोटल दोनों की दिखा दी और यहाँ पे भी दिखा दी। लेकिन अभी हमारा जो ये है ये सही नहीं आ रहा है, अभी रैंडम दिखा रहा है, जो सीरियल नंबर सही नहीं आ रहा है। मैं चाहता हूँ यहाँ पे हमारा serial number 1 2 3 4 5 6 ऐसे आना चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से हम वापस सेलेक्ट ऑल कर देते हैं, इसको ओके करेंगे, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पे 1 पे क्लिक करना है। 1 पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमने फार्मूला फिर से लगाना भाई सब total, सब total, सब टोटल ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे। अब सब टोटल में हमने क्या करना है दोस्तों, हमने काउंटा यहाँ पे जो 3 नंबर पे ऑप्शन है काउंटा, ये ये फार्मूला लगाना है। यहाँ पे लिखेंगे हम 3 और कॉमा लगा देंगे। अब देखिए ये कॉमा लगाने के बाद आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है, यहाँ पे हम क्या वैल्यू क्या डालेंगे, वैल्यू हमने डालनी है जो एम्प्लॉय के नीचे जो पहला नेम है, और पहला नेम किस कॉलम पे है, ये कॉलम है सी टू, जैसे राकेश है तो हमने सी टू यहाँ पर लिखेंगे हम सी टू, फिर हम सेमीकोलन लगाएंगे यहाँ से, फिर एक बार फिर से सी टू और इसको ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। अब एक और विशेष बात ध्यान रखने की है, वो है कि ये जो सी टू फर्स्ट सी टू है इसको हमने फिक्स कर देना है। फिक्स का मतलब एफ फोर बटन से, एफ फोर कीबोर्ड से अगर, अगर आप एफ फोर बटन दबाएंगे फिक्स हो जाएगा। यहाँ पे डॉलर का सिंबल आ जाएगा, ऊपर भी आप फार्मूला बार में देखते हैं या तो डायरेक्ट फार्मूला बार से भी सिलेक्ट करके आप इसको फिक्स कर सकते हैं। और अब आपने क्या करना है, इसको एंटर कर देना है दोस्तों।
देखिए एंटर करने के बाद सिर्फ फार्मूला कहाँ अप्लाई है, एक नंबर पे अप्लाई है, जो बाकी दो तीन चार ये बीस तक है इनके ऊपर अप्लाई नहीं। तो हमने क्या करना है, एक को सेलेक्ट करके यहाँ पे नीचे इसको ड्रैग कर देना है यहाँ तक बीस तक। अब जो फार्मूला था हमारा वो इस इन सभी नंबरों पे अप्लाई हो चुका है। और अगर अब मैं इसके ऊपर फिल्टर लगा के देखूं, देखिए जैसे सेलेक्ट ऑल हटाते हैं, मैं चाहता हूँ राकेश, ओके करूँ इसको, तो देखिए जो राकेश था यहाँ पे देखिए राकेश के साथ एक सुनील भी जुड़ गया और यहाँ पे टोटल दिखा दी सात। अगर मैं इनके साथ और भी जोड़ना चाहूँ तो भी देखिए जैसे सलोनी जोड़ देता हूँ तो यहाँ पे देखिए सीरियल नंबर जो है बिल्कुल वन टू थ्री सही आ रहे हैं। पहले क्या था रैंडम सही आ रहे थे जो वहाँ से ले रहा था। तो दोस्तों ये फार्मूला होता है फिल्टर के साथ सब टोटल हम लगा सकते हैं। तो लास्ट में मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपको कोई ऐसी दिक्कत आती है कुछ भी सीखने की तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके हमारे जो एक्सेल के ट्यूटोरियल है वो देखें, आप काफ़ी अच्छा सीख पाएंगे उसको। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं कुछ और नए के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।